हेलो नमस्कार, जय हिंद। traffic police में कांस्टेबल पद के लिए वैकेंसी आ चुकी है। इसके संबंध में traffic police constable, इसके संबंध में पोस्ट कितनी है, एलिजिबिलिटी क्या है, सैलरी और सिलेबस क्या होगा, किस प्रकार से होगा, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को पूरा देखें। तब वीडियो को अगर <clears throat> चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे, और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। आगे चलते हैं। देखिए एप्लीकेशन इनवाइटेड जो है 28, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 28/3/2024 से लेकर सत्ताईस तीन, सत्ताईस चार दो हज़ार चौबीस तक, यानी कि 28 मार्च से 27 अप्रैल तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा। <clears throat> Submission of online application forms, form submit करने का डेट भी 30 तक होगा, यानी कि 3 दिन एक्स्ट्रा मिल जाएगा फॉर्म सबमिट करने के लिए, 3 दिन आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। Date of editing of application, application में कोई त्रुटि होती है तो उसके सुधार करने के लिए भी कुछ एक्स्ट्रा मिल जाएगा, यानी कि 2 मई तक आपको समय मिल जाएगा, तो इसलिए 2 दिन और एक्स्ट्रा मिल जाएगा। इसमें ट्रैफिक कांस्टेबल की भर्ती है। ट्रैफिक कांस्टेबल जो स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के अंतर्गत आता है, और जो ग्रुप सी की वैकेंसी है जो लेवल फोर, लेवल फोर vacancy है। मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो प्लस टू है, यानी कि ten plus two, ten plus two इसके लिए मिनिमम एलिजिबिलिटी होगी। एज लिमिट की बात करें तो 21 ईयर से लेकर 38 ईयर, यानी कि मिनिमम 21 साल, मैक्सिमम 38 साल, 3 वर्ष और 5 वर्ष जिस प्रकार से अपर एज में छूट की बात होती है तो अपर एज में छूट आपको नियमानुसार दी जाएगी। और उसी प्रकार से <clears throat> ई एस एम के लिए भी अपर एज में छूट दी जाएगी। बाकी सामान्य परिस्थितियों में 2 जनवरी 1986 से 1 जनवरी 2003 के बीच आपकी एज लिमिट होनी चाहिए, सामान्य परिस्थितियों में छूट को छोड़कर। Plan and pattern of examination, exams का प्लान क्या होगा, एग्जाम किस प्रकार से होगा, इसके संबंध में अगर बात करें तो plan and pattern of examination, the recruitment process of post following. देखिए पहले, देखिए पहले प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा, पहले प्री होगा, उसके बाद मेंस होगा, रिटेन होगा। <clears throat> इन्होंने बताया है कि पहले प्री होगा फिर मेंस। अगर 9000 से ज़्यादा फॉर्म पड़ते हैं तो प्री भी कराया जाएगा, और 9000 से कम फॉर्म पड़ते हैं तो प्री नहीं कराया जाएगा। लेकिन 9000 तो एक सामान्य बात, बात है, 9000 से अधिक तो हर स्थिति में पड़ेंगे ही पड़ेंगे, इसलिए मानकर चले कि प्री भी होगा, प्री भी एग्जाम होगा, प्री एग्जाम भी होगा, उसके बाद मेंस होगा। प्री मेंस के लिए 20 गुना अभ्यर्थियों को शामिल किया जाएगा, प्री में से मेंस में 20 गुना अभ्यर्थियों को लिया जाएगा, उसके बाद इनका एग्जाम कराया जाएगा जो 85 मार्क्स का होगा, जो 85 मार्क्स का प्लस टू स्टैंडर्ड का ये इसमें क्वेश्चन आएंगे इसमें फिजिकल। उसके बाद थर्ड स्टेज में physical standard measurement and physical test होगा, जो केवल और केवल क्वालिफाइंग होगा, इसका कोई मेरिट नहीं होगा, केवल क्वालिफाइंग प्रकार का होगा। इसमें जनरल एस सी बी सी से मेंस के लिए, मेन के लिए एक हाइट की बात करें तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, वेट पचपन के जी और चेस्ट एक्सपेंड के साथ विदाउट एक्सपेंड 79 सेंटीमीटर और विथ एक्सपेंड चौरासी सेंटीमीटर, यानी कि पाँच सेंटीमीटर का एक्सपेंड होता ही है। जनरल एस सी बी सी वुमेन के लिए बात करें, अगर वुमेन के लिए तो हाइट एक सौ अंठावन सेंटीमीटर हो जाएगी, वेट सैंतालीस दशमलव पाँच के जी, इनके लिए वेस्ट नहीं ली जाती है वुमेन से। S T S T man की बात करें, S C S T man की, तो इनके लिए हाइट एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, वेट पचास के जी और चेस्ट जो है छिहत्तर सेंटीमीटर, एक्सपेंड के साथ पाँच सेंटीमीटर बढ़ाएंगे तो इक्यासी सेंटीमीटर हो जाएगा। और S C S T women की बात करें तो एक सौ तिरपन सेंटीमीटर हाइट ली जाएगी, वेट पैंतालीस के जी इनसे लिया जाएगा और मैंने बताया वोमेन के लिए चेस्ट नहीं ली जाती है, तो इनके इसमें ये प्रावधान नहीं आएगा। आगे देखते हैं इसके संबंध में। इसके बाद इतना क्वालिफाई कर लेंगे तो आपको रनिंग दी जाएगी 1.6 किलोमीटर की, 1.6 किलोमीटर यानी कि 1600 मीटर की रनिंग दी जाएगी। उस 1600 को आठ मिनट में, आठ मिनट में क्वालिफाई करना होगा मेन के लिए, सभी कैटेगरी के मेन, सभी कैटेगरी के मेल के लिए आठ मिनट में क्वालिफाई करना होगा और सभी कैटेगरी की फीमेल के लिए दस मिनट में क्वालिफाई करना होगा, वहीं सोलह सौ मीटर को ही। उसके बाद उसके बाद चौथा स्टेज में सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेशन होगा, उसके बाद ज्वाइनिंग स्वाइनिंग इत्यादि होगी। <clears throat> उसके बाद डिटेल सिलेबस की बात करें, सिलेबस ऑफ प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन, तो प्री प्री में अरिथमेटिक्स आएगा जो टेंथ स्टैंडर्ड का होगा, डाटा इंटरप्रिटेशन से क्वेश्चन आएंगे जो chart, graph, table, data sufficient इत्यादि से संबंधित क्वेश्चन होंगे, ये सब मैथ में आते हैं। टेंथ स्टैंडर्ड का होगा। लॉजिक रीजनिंग आएगा एंड एनालिटिकल एबिलिटी और जनरल मेंटल एबिलिटी के संबंध में क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। करंट इवेंट आएगा, करंट अफेयर संबंधित, नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस आएगा, यानी कि जीएस, जीके जीएस बोल सकते हैं। कंप्यूटर और इंटरनेट से संबंधित जानकारी भी आपसे पूछी जाएगी, कंप्यूटर इंटरनेट से संबंधित। उसके बाद सिलेबस, मेंस एग्जाम के लिए सिलेबस क्या होगा, तो the written examination shall be of 85 marks, mains exam केवल 85 मार्क्स का होगा। Shall be consist of question in Odia languages, Odia languages question जो ओडिया लैंग्वेज से संबंधित होगा, क्योंकि ये उड़ीसा में ट्रैफिक कांस्टेबल है, उड़ीसा स्टेट में ट्रैफिक कांस्टेबल की भर्ती है, इसलिए उड़ीसा लैंग्वेज संबंधित होगा। इंग्लिश लैंग्वेज आएगा, फिर अर्थमेटिक, जनरल नॉलेज एटसेट्रा संबंधित होगा, जो प्लस टू स्टैंडर्ड का क्वेश्चन होंगे। ये हमने बताया Odia staff selection commission ओएसएससी यानी कि उड़ीसा, ओडिशा मतलब ओडिशा, ओडिशा स्टेट के लिए traffic police की कांस्टेबल की भर्ती है। <clears throat> इसमें पदों की संख्या 26 है। आप भरना, आप अगर उड़िया से बाहर के हैं, उड़ीसा से बाहर के हैं तो आप भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं? बिल्कुल उड़ीसा के बाहर के हैं तो भी भर सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि आपको उड़िया आना चाहिए, आप उड़िया में पढ़े लिखे होने चाहिए, ये कंडीशन है। यहाँ कंडीशन आपका अप्लाई कर दी गई है। Condition applying for the above post should be at citizen of India, Bharat का नागरिक होना चाहिए, अच्छा कैरेक्टर होना चाहिए आपका, साउंड हेल्थ यानी कि अच्छा स्वास्थ्य होना चाहिए, फिजिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए, जो पीछे है उसको क्वालिफाई करना चाहिए। मैरिड, <clears throat> अगर मैरिड हैं आप तो आपकी पति अथवा पत्नी का एक ही होने चाहिए जीवित, एक से अधिक है तो रीजन, रीजन बनाता बताना पड़ेगा, उसका वैलिड रीजन होना चाहिए। Must be able to read write and speak Odia, Odia language को रीड राइट और स्पीक कर लेना जरूरी होता है, पढ़ भी लिख लेना, पढ़ लिख लेना चाहिए उसको और समझ लेना चाहिए उड़िया लैंग्वेज को। तो ये सब जो है कि आपसे कंडीशन ली गई है कि must have pass the middle school with Odia language, must have SSC middle school भी, प्लस टू भी और इंटरमीडिएट भी, ये सब उड़िया लैंग्वेज में होना चाहिए। तो ये सब उड़ीसा का ट्रैफिक कांस्टेबल की भर्ती है। पुलिस में ट्रैफिक कांस्टेबल की उड़ीसा क्षेत्र से संबंधित है, यानी कि उड़ीसा राज्य की भर्ती है। Video अच्छी लगी तो Video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव Video आपको समय से मिलती मिलती रहे। Dron GS research center के साथ बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।